नमस्कार आप सभी को। और आज का ये जो वीडियो है, ये जो गुरु का गोचर होने वाला है फर्स्ट मई को, उसके ऊपर है। तो हम लग्न वाइज बात करेंगे सभी बारह लग्नों पे, ये फर्स्ट पार्ट है। और क्योंकि गुरु का गोचर एक बहुत बड़ा गोचर होता है, बारह साल बाद हो रहा है Taurus वृष राशि के अंदर, तो इसके इम्पैक्ट हम सभी लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा आएंगे। और जिन लोगों की महादशा चल रही है गुरु की, या अंतरदशा चल रही है, या किसी की भी गुरु के नक्षत्रों की भी अगर महादशा चल रही है, तो भी इसके इम्पैक्ट आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा आएंगे। और अगर आपका गुरु का लग्न है, अगर मीन लग्न है या धनु लग्न की अगर आपकी कुंडली है, तो भी इसके इम्पैक्ट आपके ऊपर विशेष रूप से रहेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम। सबसे पहला है मेष लगन। और मेष लगन वालों के लिए गुरु का गोचर जो है वो उनके दूसरे भाव में से होगा। और दूसरा भाव आप सभी को पता है धन भाव है, फैमिली का है, आपकी स्पीच का है, वाणी का है, आपके भोजन खाना, आपके फिक्स एसेट्स और बहुत सारी चीज़ों का है, ठीक है। तो गुरु का गोचर यहाँ पे आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। यहाँ पे आपकी, क्योंकि गुरु आपका मालिक है नाइन्थ हाउस का और ट्वेल्थ हाउस का, और नाइन्थ हाउस का स्वामी सेकंड हाउस में जा रहा है, तो ये भी अपने आप में आ, बहुत अच्छा है। ऑल्दो ये छठा है, लेकिन फिर भी ये अच्छा माना जाएगा धन के पर्सपेक्टिव से। फैमिली के अंदर कुछ अच्छे आपके इवेंट्स हो सकते हैं, धार्मिक यात्राएं हो सकती है, घर के अंदर कुछ धार्मिक फंक्शन या ऐसे कुछ चीज़ें घर में हो सकती है जिसकी वजह से फैमिली आपकी इकट्ठी हो, सब एक साथ बैठ के कुछ बड़े बड़े लेवल के ऊपर आप कुछ आ, ऐसा अरेंजमेंट कराए कि लोग आपके घर पर आए और भोजन वगैरह आपके घर में हो। फिर उसके बाद में बारहवां घर खर्चे का जो स्वामी गुरु आपके सेकंड हाउस से गोचर करेगा, तो यहाँ पर चीज़ अच्छी है कि यहाँ पे आपकी सेविंग्स बढ़ेंगी, खर्चे थोड़े कम होंगे। तो सेविंग का बहुत अच्छा टाइम है। बहुत समय से अगर आप सोच रहे हैं गोल्ड खरीदने का, गोल्ड से कुछ अपने एसेट्स को इकट्ठा करने का, तो ये समय आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। और यहाँ पर आप कुछ ऐसा हो सकते हैं, कुछ ऐसी नॉलेज वाली चीज़ें भी आप सीखें यहाँ पर, या कुछ मंत्र को रिसाइट करना, इस तरह की विद्या में जाना भी आपके यहाँ पर ये कुछ योग संजोग बन रहे हैं। तो ये काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन आप लोगों का है मेष लगन वालों के लिए। इसमें बस ये है, शुक्र जो है वो अगर आपका छः आठ बारह हाउसेज में बैठा हुआ है तो थोड़ा सा यहाँ पे चेंजेस आ सकते हैं। छठे में है तो हो सकता है आपके कुछ पैसे खर्च हो आपकी हेल्थ को लेकर, या पुराने कोई लोन्स को आप यहाँ पे ख़त्म करें, या किसी फीमेल्स के साथ में आपके कुछ परेशानियाँ आकर और आपका पैसा या धन का कुछ आपका नाश हो सकता है। अगर आठवें घर में शुक्र है तो ये आठ गुरु और शुक्र जो है ये यहाँ पर आपकी फैमिली वेल्थ, फैमिली लीगेसी, आपका कुछ भी आ, है, मतलब फैमिली का कुछ भी पैसा, प्रॉपर्टी से रिलेटेड चीज़ों में भी आपको सडन गेन्स यहाँ पर हो सकते हैं। तो ये कुल मिला के अच्छा गोचर है आप लोगों के लिए। अब हम बात करते हैं वृष लगन, Taurus लगन वालों के लिए। उनका जो गोचर है वो उनके लग्न पे से ही हो रहा है ये गोचर, और यहाँ पे जो गुरु है वो उनके अष्टम के मालिक है और ग्यारहवें घर के मालिक है। तो यहाँ पे एक चीज दिखती है कि ऐसे लोगों के लाइफ में अब तेरह महीने ट्रांसफॉर्मेशन होगा। हो सकता है वो अपनी हेल्थ पर कुछ ज़्यादा ध्यान दें, अपनी फिटनेस पे ध्यान दें, अपनी एनर्जी लेवल पे ध्यान दें, या ये भी हो सकता है कि इस टाइम पे बहुत ज़्यादा मतलब एक आलस उनके बॉडी के अंदर है, उनको काम करने में आलस रहे, क्योंकि गुरु जो है वो वृद्धि करता है लगन में बैठ के। हो सकता है उनकी कुछ खाने पीने की आदत की वजह से कुछ मीठा इंटेक बहुत ज़्यादा हो, फैट बढ़ जाए बॉडी के अंदर, बॉडी के अंदर एक आलस बना रहे, ये भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशंस जरूर होंगे। दूसरी चीज, यहाँ पे ये लोग जो है वो कोई ना कोई ऑकल्ट गुप्त विद्याओं की तरफ भी उनका इंटरेस्ट जगेगा, क्योंकि अष्टम और लग्न का संबंध बन रहा है। सडन ट्रांसफॉर्मेशन, सडन ऐसी विद्याओं में एंटर करना या फिर कुछ गेन्स होना, क्योंकि ग्यारहवें घर का भी कनेक्शन हो रहा है। तो पहला अष्टम और इलेवेंथ हाउस का कॉम्बिनेशन ये ये भी दिखाता है कि हो सकता है आप कुछ नई एस्ट्रोलॉजी सीखें, वास्तु सीखें, हीलिंग की कुछ और प्रैक्टिसेस सीखें, जिसकी वजह से आपको अच्छा गेन्स आपकी लाइफ में हो। तो ये अच्छा कॉम्बिनेशन है। बस यहाँ पे आपको आलस को त्यागना है, क्योंकि लग्न में गुरु जो है वो इंसान को आलसी बनाता है। टालम टोल की प्रवृत्ति आपको नहीं लेकर आनी है, प्रोक्रेस्टिनेशंस यहाँ पर आपको नहीं करने। अगर आप ये करेंगे तो अष्टम लॉर्ड आपको कोई बीमारी में भी, जैसे कोई हर्निया हो गया, ऐसी कुछ बीमारी में भी आपको उलझा सकता है। डायबिटीज हो गई, अष्टम और लग्न का मालिक अगर गुरु से कनेक्टेड हो तो डायबिटीज होने की भी यहाँ पे चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। और शुक्र की राशि में है, शुक्र की राशि में गुरु गोचर अगर नेगेटिव होता है तो वो आपको डायबिटीज भी गोचर में देकर जाता है। अब हम बात करते हैं मिथुन लग्न वालों की। मिथुन लग्न का जो गुरु का गोचर है वो उनके बारहवें घर से हो रहा है और गुरु उनके सप्तम का और टेंथ हाउस का लॉर्ड है। तो यहाँ पर अगर कोई इंसान मतलब काम कर रहा है, वर्किंग है, प्रोफेश किसी प्रोफेशन में है, तो ये गोचर उनके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ पे कमर्शियल ट्रैवलिंग्स आपकी बढ़ेगी। फॉरेन का अगर कोई काम है तो ये गोचर आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। बारहवें घर में गुरु बैठ के यहाँ पे दृष्टि डालेगा चौथे घर में, छठे घर में और एट्थ हाउस में। और गुरु जो है खर्चे के भाव, मतलब खर्चा आपका ये एक साल काफी बड़ा होगा, अच्छा खर्चा रहेगा, लेकिन गुरु एक शुभ ग्रह है, तो जो भी खर्चा होगा वो अच्छे शुभ मांगलिक कार्यों में होगा। हो सकता है आपके घर में कोई मैरिज हो, हो सकता है आप कोई नई गाड़ी, वाहन, प्रॉपर्टी खरीदें, क्योंकि चौथे घर को भी यहाँ से गुरु देखेगा। तो ये गोचर भी मैं कहूंगी मिथुन लग्न वालों के लिए अच्छा है। ये टाइम पर खर्चे बहुत रहेंगे, क्योंकि देखो बारहवां घर जो है उसको बोलते हैं लॉसेस का भी घर है। वो ऐसा घर है जहां पर आपके कार्मिक जितने भी डेप्स हैं वो कहीं ना कहीं जाके बैलेंस होते हैं। तो नेचर चाहेगा कि जो भी आपने 12 साल में जो भी आपने चीज़ों के रिसोर्सेज यूज़ किए अब तक, उसका पे बैक करने का टाइम बहुत अच्छा है। तो आप इस वक्त जितने हो सके डोनेशंस में पार्टिसिपेट करें, डोनेशंस करें और गुप्त आ, मतलब यहाँ पर आप दान करें। बहुत अच्छा आपके आने वाले 12 साल के लिए आप एक बहुत अच्छा खुद के लिए एक धर्म का मार्ग खोलेंगे और आप देखेंगे, क्योंकि बारहवां घर को हम बहुत अलग तरीके से देखते हैं कि भाई ये तो लॉसेस देता है, ये हॉस्पिटलाइजेशन है, ये आकस्मिक दुर्घटनाएं हैं। तो ये चीज़ें कब होती है? जब आप रिसोर्सेज तो बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं मतलब नेचर के, लेकिन आपकी देने की चीज़ें उतनी ही नहीं है, आप वापस पे बैक नहीं कर रहे हैं सोसाइटी को, यूनिवर्स को, किसी भी फॉर्म के अंदर, तो फिर वो लॉसेज आपको लगते हैं। तो बारहवें घर की एनर्जी को बहुत सोच समझ के यूज करिए। गुरु का गोचर है, बहुत अच्छा टाइम है, जितने हो सके डोनेशंस करें, इस हाथ से करें तो इस हाथ को भी पता नहीं चलना चाहिए। बहुत अच्छे आपको यहाँ पे इसके रिजल्ट मिलेंगे, क्योंकि सेवंथ हाउस का भी इन्वॉल्वमेंट है, आपके टेंथ, आपके करियर का भी यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट है। अगर ये गोचर किसी के लिए नेगेटिव होगा तो हो सकता है ऐसे इंसान अपना करियर में कुछ चेंजेस करें, क्योंकि टेंथ डिससेटिस्फैक्शन हो सकता है। आ, हो सकता है कोई आपका जगह चेंज हो, क्योंकि तीसरा हो रहा है वहां से आ, गुरु का वो, तो जगह में चेंज और डिससेटिस्फैक्शन भी <coughs> सॉरी आपको यहाँ पर कहीं ना कहीं देखने को मिल सकता है। लेकिन ओवरऑल यहाँ पर खर्चे बड़े होंगे, लेकिन शुभ कामों में होंगे। डोनेशंस के ऊपर आप विशेष ध्यान रखें, ये गोचर आपको बहुत कुछ देके जाएगा। हो सकता है आपके कुछ रिसोर्सेज, आप जहां पे आपका जन्म स्थान है वहां से दूर जाके आपकी लाइफ में कुछ ऐसे रिसोर्सेज ओपन हो जो आपको आ, आपके धन प्राप्ति के लिए, आपके पैसे के लिए, आपकी फैमिली के लिए, इन सब के लिए बहुत अच्छे रहें, क्योंकि Taurus राशि रिसोर्सेज की राशि है और बारहवां घर दूरी को दिखाता है। तो ऐसे कुछ रिसोर्सेज भी आपकी लाइफ में अब आ सकते हैं। अब हम बात करते हैं आ, कर्क लगन वालों के लिए। कर्क लगन वालों के लिए गुरु का गोचर जो है उनके ग्यारहवें भाव से हो रहा है। तो ग्यारहवें घर से गुरु का गोचर इन लोगों के लिए बहुत अच्छा है। यहाँ से गुरु अपनी दृष्टि डालेगा पंचम भाव पर। अगर आप बच्चे की प्लानिंग कर रहे हो तो बहुत अच्छा समय है। फिर गुरु यहाँ पे गोचर डालेगा अपनी नवी दृष्टि से सेवन्थ हाउस पे, तो मैरिज के लिए अगर आप प्लान कर रहे हो तो बहुत अच्छा समय है आप लोगों के लिए। कोई नया बिजनेस के लिए अगर आप ट्राई कर रहे हो, कोई पार्टनरशिप में आप एंटर करना चाहते हो, बहुत अच्छा समय रहेगा आप लोगों के लिए। और यहाँ से ये तीसरे घर को भी डालेगा, तो जो अगर आप यात्राएं सोच रहे हो करने की तो यात्राएं आपकी बहुत शुभ रहेंगी, आपको उसके अच्छे रिजल्ट आएंगे और आप धार्मिक यात्राएं भी यहाँ पे करेंगे। नए इनिशिएशंस हो सकते हैं, हो सकता है आपके कजन सिबलिंग्स की यहाँ पे मैरिजेस हो या उनके कुछ एंगेजमेंट हो जाए, बहुत अच्छा समय है। कोई नए इनिशिएशंस करना चाह रहे हैं, नई स्टार्ट करना चाह रहे हैं, कोई नई वेबसाइट, नई कुछ आपका कोई पोर्टफोलियो स्टार्ट करना चाह रहे हैं, बहुत अच्छा समय रहेगा, क्योंकि गुरु की जो दृष्टि है वो आपके थर्ड हाउस पे पड़ेगी, फिफ्थ हाउस पे पड़ेगी और आपके नाइन्थ सॉरी सेवन्थ हाउस पे पड़ेगी। तो ये सारी दृष्टियां, क्योंकि गुरु की दृष्टि अमृत तुल्य होती है, तो ये आपका टाइम बहुत अच्छा जाएगा। बिजनेस के पर्सपेक्टिव से भी बहुत अच्छा जाएगा, डेली इनकम के भी पर्सपेक्टिव से, रिलेशनशिप के भी पर्सपेक्टिव से बहुत अच्छा गोचर आपके लिए ये रहेगा। अब हम बात करते हैं सिंह लगन वालों के लिए। इन लोगों के लिए जो गोचर है ये टेंथ हाउस से हो रहा है और अगर आप मतलब इतने आपकी एज नहीं है तो आपके फादर के लिए ये गोचर अच्छा है। हो सकता है आपके फादर की कुछ डुअल रिसोर्सेज बने, मतलब दो इनकम के कुछ साधन बने, क्योंकि Taurus राशि अगर दसवें घर में कहीं फॉल होती है किसी के भी, तो बहुत सारे चार्ट में मैंने देखा है कि उन लोगों के पेरेंट्स के, मतलब स्पेशली उनके फादर के कोई ना कोई आ, दो रिसोर्सेज होते हैं पैसे के, तो ये गोचर उसमें वृद्धि करेगा। पद प्रतिष्ठा मिल सकती है आपको या आपके फादर को। आपको मान सम्मान की भी कहीं ना कहीं एक भूख बढ़ेगी इस समय पर, ऑल्दो आपको सोसाइटी से ये चीजें मिलेगी भी। और यहाँ से फिर वही दृष्टि आपके धन भाव पे पड़ेगी, तो धन बढ़ेगा, आपकी सेविंग बढ़ेगी, आप गोल्ड भी खरीद सकते हैं। घर के अंदर शुभ कोई ना कोई शुभ या मांगलिक कार्य आपके यहाँ पर होंगे। फिर गुरु यहाँ से दृष्टि डालेगा अपने चौथे घर में, तो घर के अंदर एक अच्छा पॉजिटिव माहौल रहेगा। घर में हो सकता है आप वास्तु के चेंजेस कराएं और जो वास्तु के चेंजेस कराएंगे उसके रिजल्ट्स भी आपको बहुत अच्छे आएंगे। हो सकता है इस टाइम पे कोई अच्छा Vastuconsultant आपको मिल जाए जो अगर आपके घर के अंदर अगर कुछ परेशानियां थी तो इस टाइम पे वास्तु के ठीक कराने से वो सारे जो इशू थे वो आपके रिजॉल्व हो जाए। और इस टाइम पर यह भी हो सकता है कि आप कोई नई प्रॉपर्टी खरीदो और वो नॉर्थ ईस्ट या नॉर्थ डायरेक्शन की हो, या आप धार्मिक यात्राएं अपनी मदर के साथ में करो, ये भी हो सकता है। घर के अंदर वाहन आने के, इवन कुछ ना कुछ कंफर्ट्स की चीज़ें भी आपके घर के अंदर यहाँ पे बढ़ेंगी। हो सके तो घर के अंदर आप थोड़ा सा येलो कलर ऐड करें, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन को अच्छा रखें, उसको हल्का रखें, क्लीन रखें। अगर वहाँ पे बहुत सारा क्लटर है तो उसको साफ करें। ये गोचर आपको और भी ज़्यादा अच्छे प्रभाव देकर जाएगा, क्योंकि गुरु का जो वास्तु में जो डायरेक्शन है वो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन है, वहाँ पे भी थोड़ा सा मतलब अच्छे फ्लावर्स आप वहाँ पे लगाएं, अच्छी पेंटिंग्स लगाएं, वहाँ पे अच्छी फ्रेश एयर आए, इसका आप विशेष ध्यान रखें। बहुत अच्छा आपको इस गोचर के रिजल्ट आएंगे। अगर आपकी मदर लंबे समय से बीमार चल रही है तो आप देखेंगे उनके बिहेवियर में काफ़ी पॉजिटिव चेंजेस भी आपको दिखेंगे। अब हम बात करते हैं कन्या लग्न वालों के लिए। कन्या लग्न वालों का वा, वालों के लिए जो गुरु का गोचर है वो उनके नाइन्थ हाउस से हो रहा है। तो आ, ये गोचर भी कन्या लग्न वालों के लिए अच्छा है। और यहाँ पर धार्मिक यात्राएं मुझे दिख रही है। हो सकता है आप कोई सोमनाथ मंदिर विजिट करें और या आप कोई आ, जो साउथ में जो मंदिर है, बालाजी का जो टेम्पल है, वहाँ पे भी विजिट करने के आपके काफ़ी कॉम्बिनेशन यहाँ पे बन रहे हैं। और आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है अगर आप इस टाइम पर इस जगहों पर अगर आप जाते हैं तो आपके रिसोर्सेज बढ़ेंगे, आपका धन बढ़ेगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी। हो सकता है आप बहुत सारा धार्मिक किताबें पढ़ना चालू कर दें आप, और या फिर आप फाइनेंस से रिलेटेड कोई ना कोई कोर्सेज भी यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि गुरु की दृष्टि यहाँ पे थर्ड हाउस पे पड़ेगी। आप ट्रेडिंग के काम में भी एंटर हो सकते हैं इस टाइम पर, आप स्टॉक मार्केट में भी आपके लिए ये टाइम बहुत अच्छा रहेगा। और क्योंकि आपके त्रिकोण के अर्थ भाव यहाँ पे एक्टिव हो रहे हैं, मतलब लग्न हो गया, फिर आपका पंचम भाव वहाँ पे मकर राशि है जो अर्थ अर्थ की राशि है, और नाइन्थ हाउस जो कि Taurus राशि, तो ये अर्थ त्रिकोण आपके एक्टिव हो रहे हैं। तो आप जितना धर्म से रिलेटेड चीजें करेंगे तो आपका अर्थ जो है वो ऑटोमेटिकली कहीं ना कहीं बढ़ेगा। तो इस टाइम पे हो सके तो आप मंदिर जाइए, धर्म की चीजें करिए, डोनेशंस करिए, अच्छे अच्छा कुछ ना कुछ ऐसी प्रैक्टिस अपने रूटीन में लेकर आइए, कोई भी, चाहे विष्णु सहस्त्र नाम को आप करिए, ऐसी चीजें, गुरु के आ, आप फास्टिंग चालू करिए तो भी अर्थ भाव बहुत अच्छा जो है वो मजबूत स्थिति में आता है। फास्टिंग एक बहुत अच्छा रिचुअल है, एक रेमेडी है। अगर आपको अपने अर्थ भाव, मतलब आपको दो छः दस ये जो है ये धन देने वाले भाव हैं और ये एसेट्स इकट्ठे करते हैं, मेटलिस्टिक चीज़ों से आपको जोड़ते हैं, और फास्टिंग जो है ये बहुत अच्छा एक रिचुअल है इस भाव को मजबूत करने के लिए। तो ये बहुत अच्छा समय रहेगा आप लोगों के लिए। गुरु आपके नाइन्थ हाउस में आपको एक एनर्जी रहेगी, एक पॉजिटिविटी रहेगी और आप धर्म के साथ में रिलीजियसली कनेक्ट हो पाएंगे। तो यहाँ पर अच्छा, और यहाँ से गुरु आपके लग्न को भी देखेगा तो ये भी बहुत अच्छा है। पंचम भाव को देखेगा तो बच्चों के लिए अच्छा है, लग्न को देखेगा तो आपकी खुद की पर्सनालिटी के लिए ये बहुत अच्छा है। और लास्ट में मैं ये कहना चाहूँगी कि गुरु अगर Taurus राशि में जा रहा है तो ये रिसोर्सेज की, फाइनेंसेस की, फाइनेंस की राशि आप सभी को पता है। तो यहाँ पर सबसे अच्छी जो चीज़ हो, होगी वो भोजन का दान करना, क्योंकि अर्थ जो चीज़ें हैं, अर्धी चीज़ें वो भोजन को दिखाती है। तो जितना ज़्यादा आप डोनेशंस अर्धी चीज़ों का करेंगे, आपका Jupiter Taurus राशि में रिसोर्सेज आने वाले 12 साल के लिए आपको डेवलप करके देगा। और उसी मतलब दूसरी अगर हम बात करें तो ये बहुत अच्छा समय है अपने एसेट्स को, अपनी पूंजी को इकट्ठा करने का, अपने सेविंग्स को इकट्ठा करने का, नया बैंक अकाउंट खुलवाने का, गोल्ड खरीदने का, लैंड खरीदने का। ये समय बहुत पॉजिटिव है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम आगे की जो राशि है या जो लग्न है उसके बारे में बात करेंगे।